नमस्कार, आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम नागार्जुन की प्रसिद्ध कविता अकाल और उसके बाद की व्याख्या करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक निवेदन, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। तो ये जो कविता है अकाल और उसका बाद, एक लघु कविता है और इसमें अकाल और उसके बाद की स्थिति का बिल्कुल यथार्थ चित्रण किया गया है। इसमें जो बाबा नागार्जुन है, जैसा कि आप सभी को पता है कि वे गरीब और दीनहीन के प्रति सहानुभूति रखने वाले कवि हैं। इस कविता में इसकी एक शिल्प सौंदर्य की दृष्टि से भी बड़ा एक खूबसूरती है कि यहाँ देखिए जो पहली सिर्फ आठ लाइनों की कविता है और उन आठ लाइनों में पहली चार लाइनों कई दिनों से शुरू हो रखी हैं और जो आखिरी की जो चार लाइनें हैं वो कई दिनों के बाद वो शब्द आता है। पहली जो चार लाइनों के अंदर जो अकाल है उसका जिक्र है और जब अकाल के बाद घर के अंदर कुछ खाने के दाने आते हैं, अनाज आता है, तो उस समय क्या परिस्थितियां बनती है, ये इस कविता में दिखाने का प्रयास किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं। और इसमें एक खूबसूरती ये भी जो ग्रामीण परिवेश है उसका चित्रण यहाँ बहुत ही खूबसूरती के साथ किया गया है। प्रगतिवादी विचारधारा की कविता है। तो आइए इसका व्याख्या शुरू करते हैं। कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। यानी जब अकाल पड़ता है और खाद्यान्न की किल्लत होती है तो एक गरीब व्यक्ति, एक किसान, एक मजदूर, उसके पास कुछ भी जब खाने को नहीं रहता तो वो स्थिति का वर्णन यहाँ पर किया गया है। कई दिनों तक चूल्हा रोया, यानी चूल्हे के ऊपर जब भोजन नहीं बनेगा, तवा नहीं चढ़ेगा, कढ़ाई नहीं चढ़ेगी, खाना नहीं बनेगा, चूल्हे को लीपा नहीं जाएगा, तो वो रोता रहेगा। चूल्हा रोया यानी उस पे कुछ भी, वैसे वैसे भूख प्यास से वैसे बच्चे रोते हैं, तो लेकिन यहाँ पर चूल्हा रो रहा है। चूल्हा रो रहा है यानी कुछ भी भोजन उस चूल्हे पर नहीं बन रहा है। चक्की रही उदास, और जो चक्की है जिसमें हम अनाज पीसते हैं वो भी उदास रही, क्योंकि वहां उसके पास भी कोई नहीं गया, कोई नहीं गया इसके, क्योंकि घर के अंदर अनाज नहीं है जिससे वो आटा पीसा जा सके। कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, और जो ग्रामीण परिवेश में आपको पता है कि जो कुत्ते वगैरह हैं वो भी एक किस्म से जो समाज का एक अंग ही होते हैं। और उन जो यहाँ पर जो चूल्हा है और चक्की है, इसके पास वैसे उनको जाने नहीं दिया जाता यहाँ एक पवित्रता की दृष्टि से, लेकिन क्योंकि न चूल्हे के पास खाना बन रहा था, न चक्की के पास पिसाई के लिए कुछ दाने थे, इसलिए जो कानी कुतिया भी वहां पर सोती रही, सिर्फ इसी आस के अंदर कि हो सकता है कभी यहाँ पर चूल्हा जलेगा तो उस कानी कुतिया को भी रोटी मिल जाएगी। कई दिनों तक भीत लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, और कई दिन कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। और जो दीवार, भीत यानी दीवार, कई दिनों तक दीवार के ऊपर भी छिपकलियों की गश्त रही। छिपकलियों की गश्त इसलिए रही कि जो छिपकलियां होती हैं वो भी मक्खियां वगैरह मच्छरों वगैरह को पकड़ती हैं, लेकिन वहां पर भी क्योंकि जो लोग थे वहां पर जो अकाल के कारण हो सकता वो पलायन कर गए हों, और पलायन करने के बाद उन छिपकलियों को जो दीवार के ऊपर उन्हीं छिपकलियों का साम्राज्य हो गया हो, उनको खाने के लिए और कुछ नहीं मिला हो, और दीवार पर ही वो गश्त करती रही, यानी अपने शिकार को ढूंढती रही। और कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। और चूहे भी जो है वो अनाज खाते हैं, चुरा के खाते हैं, बोरी में से निकाल के खाते हैं। तो लेकिन यहाँ पर भी अगर वो लेकिन यहाँ पर जब अनाज के दाने नहीं हैं, हर कुछ यहाँ पर बिल्कुल खत्म हो चुका है, अकाल पड़ा हुआ है, तो वहां पर चूहों की भी हालत शिकस्त रही। एक किस्म से जो पराजय का भाव है वो उनके अंदर भी रहा, क्योंकि उनको कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ। कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही, यानी चूहों की भी हालत यहाँ पर कई दिनों तक शिकस्त रही, उन्हें भी खाने के लिए कुछ भी नहीं मिला। दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद। यहाँ पर जो स्थिति है वो क्या परिवर्तन आता है, यानी उसके बाद अकाल और उसके बाद, यानी जब दाने आ जाते हैं, अकाल खत्म हो जाता तो उस प्रकार क्या इस ग्रामीण परिवेश में, उस घर के अंदर, उस किसान के घर में क्या परिवर्तन आता है उसके बारे में बताया गया। दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, और कई दिनों तक भूखा रहने के बाद फिर उस घर में कहीं से दाने आए हैं, कुछ खाने के लिए कुछ अनाज आया है। धुआं उठा आंगन से कई दिनों के बाद, और कई दिनों तक जो चूल्हा था वो ठंडा पड़ा हुआ था, वो उदास था, वो रो रहा था, लेकिन आज उसके अंदर से, आंगन के अंदर से धुआं उठा है, यानी कुछ न कुछ भोजन उस पर पक रहा है। चमक उठी घर भर की आंखें कई दिनों के बाद, और जो घर के सदस्य थे उनकी जो आंखें हैं कई दिन के बाद चमक उठी, इनकी आंखों के अंदर चमक आ गई। ये, ये एक आशावादिता का प्रतीक है, आंखों में चमक आ जाना, यानी उनको ऐसा लगने लगा आज शायद भर पेट भोजन मिल जाएगा, जो कई दिनों तक अकाल के कारण वो भूखे थे।
कौवे ने खुजलाई आंखें पाखें कई दिनों के बाद। और जब कौवा भी एक ग्रामीण परिवेश में जिस प्रकार से भोजन बनाते हैं और वो मुंडेर पे आके बैठ जाता है, किस प्रकार के संदर्भ आपने देखे होंगे। तो यहाँ पर जब आंगन से धुआं उठ रहा है, खुशबू चारों तरफ फैल गई होगी, तो ऐसे में कौवे ने जो अपनी पाखें खुजलाने लगा कि शायद आज उसको भी कुछ न कुछ मिलने वाला है। तो ये एक छोटी सी कविता थी बाबा नागार्जुन की और आशा ही आपको पसंद आई होगी। और अगर आप पसंद आए तो ये लाइक और सब्सक्राइब इस चैनल को जरूर करें। आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।